Hello everyone, welcome to Quant Study. इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास फोर्थ के रिक्रूटमेंट के बारे में। जो भी वैकेंसीज आई हैं 8575, उसके लिए हमने कैसे तैयारी करनी है, क्या अप्रोच होनी चाहिए, time, डेट, कब हमने फॉर्म फिल करने हैं एंड क्या एज फैक्टर रखा हुआ है, मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या है, सब चीज़ें इस वीडियो में क्लियर करूंगा मैं। सबसे पहले तो आप याद रख लीजिए 10 जुलाई को ये डेट शुरू है, आपने इस दिन को ही फॉर्म भरना है, आपने इसको लेट नहीं करना है। साढ़े तीन सौ रुपये का ये फॉर्म है, आपने इसी दिन भरने की कोशिश करनी है क्योंकि आप जानते हैं हमारी स्टेट में इंटरनेट इश्यूज़ हैं, बाद में सर्वर ठीक चलता है नहीं चलता है, इसलिए ये चीज़ बात के लिए नहीं छोड़नी। जल्दी से जल्दी हो सके 10, 11, 12 आपने इसको कंप्लीट करना है, पहले फॉर्म फिल करना है। आगे हम बात करते हैं टोटल 8575 पोस्ट है हमारे पास। अब बात करते हैं एज लिमिट के बारे में। तो जो ओपन मैरिड जनरल कैंडिडेट्स हैं हमारे पास, उनकी एज मैक्सिमम होनी चाहिए 40 साल, शेड्यूल कास्ट की 43, एसटी की 43, आरबीआई की 43, एसीएल आईबी की 43, ईडब्ल्यूएस की 43, जो पहाड़ी स्पीकिंग पीपल है पीएसपी उनकी 43, OSC other social caste की 43, फिजिकली हैंड फिजिकली जो चैलेंज लोग हैं उनकी 42 एंड एक्स सर्विसमैन की 48 है। गवर्नमेंट सर्विस या कंट्रैक्चुअल EMPLOYMENT में जो ऑलरेडी हैं उनकी 40 होनी चाहिए। अब हम बात करते हैं मिनिमम क्वालिफिकेशन की। देखिए जो मिनिमम क्वालिफिकेशन रखी है वो रखी है टेंथ, ठीक है। मिनिमम टेंथ आपको होना ही होगा और maximum twelfth, maximum twelfth, maximum twelfth का मतलब ये नहीं है कि जो ग्रेजुएट है वो फिल नहीं कर सकते फॉर्म, फॉर्म सारे फिल कर सकते हैं। तो आपने क्या करना है, मिनिमम टेंथ, मिनिमम टेंथ तो आप पास होने ही चाहिए, तभी आप ये फॉर्म फिल करिएगा, अदरवाइज मत करिएगा, क्योंकि आगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जब भी चेक वगैरह होता है तो बाहर निकाल दिया जाता है, इसलिए आपने मिनिमम टेंथ तो क्राइटेरिया फॉलो करना ही करना है। तो बात करें अगर इसकी फ़ीस के बारे में तो साढ़े तीन सौ रुपये का ये फॉर्म है एंड आप इसकी पेमेंट नेट Banking के थ्रू, वीज़ा के थ्रू, मास्टर कार्ड के थ्रू, रूपे कार्ड के थ्रू कर सकते हैं। अगर इसमें से कोई भी फैसिलिटी आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप एक काम करिएगा, आप जाइएगा साइबर कैफ़े में, उनसे फॉर्म फिल करवाइएगा, उनको साढ़े तीन सौ रुपये दीजिएगा या जो भी वो एक्स्ट्रा चार्जेस लेंगे उसके थ्रू, लेकिन फॉर्म जल्दी से जल्दी फिल करिएगा। आगे चलते हैं, आप देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट है। अब हम बात करेंगे सिलेबस के बारे में जो कि सबसे इम्पॉर्टेंट है। सौ नंबर का पेपर है, दो घंटे दिए जाएंगे जो कि बहुत है। दो घंटे मतलब time कंस्ट्रेंट कुछ नहीं है, time के बारे में नहीं सोचना। अब सोचना किसके बारे में, तैयारी के बारे में कि हमने तैयारी कैसे करनी है। देखिए सबसे पहले मैथ्स है बीस नंबर का, रीजनिंग है बीस नंबर का, इंग्लिश है बीस नंबर का और जनरल अवेयरनेस एंड साइंस है चालीस नंबर का।
तो सबसे जो हैवी वेटेज वाला है वो 40 नंबर का है, ठीक है। वो 40 नंबर का मैं खुद करवाऊंगा आपको। बाकी जो 20 नंबर है ये NITIN सर करवा रहे हैं, रीजनिंग मैम करवा रहे हैं, GOMINI मैम, SHRADDHA मैम। अच्छा, मैथ्स में मैं आपको बता दूं NITIN सर और VISHAL सर आपको ये सारे टॉपिक्स करवा रहे हैं। एंड हम बात करते हैं इंग्लिश के बारे में, तो अंबिका मैम ऑलरेडी लेक्चर शुरू करवा चुके हैं। अब मैं थोड़ा डिटेल में बात करता हूँ। सबसे पहले मैथ्स की बात करते हैं। मैथमेटिक्स में आ रहा है percentage, average, time, work, distance, ratio, proportion, problem of age, probability, LCM, HCF and mensuration. बस इतने से चैप्टर हैं आपके पास, जिसमें से परसेंटेज हमने शुरू करवा दिया हुआ है, रेशियो प्रोपोर्शन हम करवा चुके हैं, प्रॉब्लम ऑफ एजेस भी हम करवा चुके हैं। तो ऑलरेडी बहुत ही कम सिलेबस बचा हुआ है जो आपने करना है, ठीक है। रीजनिंग की बात करें तो एनालॉजीज, रिलेशनशिप कंसेप्ट्स है, फिगर ऑड वन आउट है, डायरेक्शन, डायरेक्ट सेंस है, फिगर सीरीज कंप्लीशन है, वेन डायग्राम है, नंबर सीरीज कोडिंग डिकोडिंग। ये जो सिलेबस दिए है इन्होंने, ये बहुत ही बेसिक से सिलेबस है। अगर मैं रीजनिंग की बात करूं आपको तो ऑलमोस्ट 10 से 12 दिन ही चाहिए आपको रीजनिंग का पूरा सिलेबस करने के लिए। मैथ्स की अगर बात करूं तो 20 डेज, इंग्लिश की बात करूं तो इंग्लिश में आपको चाहिए 15 डेज, एंड अगर जनरल अवेयरनेस की बात करूं तो मैं 20 डेज मिनिमम आपको कहूँगा कि आप इन्वेस्ट करें इसमें, इसकी तैयारी के लिए। तो ऑल इन ऑल अगर मैं कुछ गैप भी लेके चलूँ तो महीने के अंदर अंदर ये सिलेबस कंप्लीट हो सकता है आराम से। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो जो, जो क्वालिटी वीडियोस हम देते हैं उसका लिंक मैं नीचे कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, किसी भी एक टॉपिक का उठा के दे दूंगा, आप क्लिक करिएगा, देखिएगा कि कितने अच्छे से हमारे टीचर्स समझाते हैं आपको। तो अब आपने क्या करना है पेपर निकालने के लिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, आपने दो चीज़ें करनी है। सबसे पहली चीज़, आपने नोट्स बनाने हैं। नोट्स बहुत ज़रूरी हैं, बिना नोट्स के आप ये पेपर नहीं कर सकते। किसी भी चीज़ को ईजी ये समझ के कहें कि यार ये तो बहुत ईजी होगा, ये हो जाएगा, ऐसा नहीं करना है। आपको पता है हर चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आजकल अनएम्प्लॉयमेंट इतनी ज़्यादा है और कंपटीशन इतनी ज़्यादा है कि हम किसी भी चीज़ को लाइटली ले ही नहीं सकते। आपने इसको बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बहुत ही टफ एग्ज़ाम समझ के तैयारी करनी है, और तैयारी इस तरीके की करनी है कि आप टॉप करें, ठीक है। आपने ये सोचना ही नहीं है कि यार मेरे को एक पोस्ट चाहिए तो मैं 8000 पोस्ट ही ले लूँगा तो ठीक है, नहीं। हमने जब तैयारी करनी है तो हमने बेस्ट बनने के लिए तैयारी करनी है, ठीक है। पहली चीज़ मैंने आपको बता दी, नोट्स, आपने नोट्स बनाने हैं। दूसरी चीज़ है कि जो भी हम वीडियोस दे रहे हैं, जो भी हम क्विज दे रहे हैं, बहुत सारे लोग नए हैं, Telegram ग्रुप में नहीं है हमारे, तो नीचे मैंने कमेंट बॉक्स में Telegram का भी लिंक दे दिया है। आपने क्या करना है, ग्रुप ज्वाइन करना है। रेगुलर बेसिस पे क्विज होंगे, रेगुलर बेसिस पे वीडियोस आएंगी, आपने उनको फॉलो करना है, उनके नोट्स बनाने हैं, दैट्स इट. अगर आप इतना कर लेते हैं तो बाकी हमारी गारंटी है कि आपको ज़रूर जॉब मिलेगी। आप आप जानते हैं कि जिस तरीके का अभी सिनेरियो बना हुआ है, कोरोना वायरस की वजह से भी काफ़ी ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट हो रही है, एंड जो भी सिचुएशन है जे एंड के की काफ़ी time बाद वैकेंसीज जो भी आ रही हैं, अब आपने ये अपॉर्चुनिटी लेनी है। सबसे पहले कुछ पकड़िए, कुछ एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी लाइए, उसके बाद आपके अगर इससे भी बड़े एम हैं तो और भी बड़ी तैयारी करिएगा। लेकिन इस समय क्या इंपॉर्टेंट है कि एक जॉब पकड़ी जाए और कहीं पे बैठा जाए, ठीक है। तो इन दी एंड मैं आपको यही बोलूँगा कि अब वक्त आ चुका है तैयारी करने का। अगर हम देख पा रहे हैं कि गवर्नमेंट एक्टिव है और नोटिफिकेशन निकाल रही है और फॉर्म फिलिंग शुरू होने वाली है, तो इसका मतलब ये है कि आज से ही तैयारी करनी है। ये नहीं कि यार गवर्नमेंट अब डेट निकालेगी तो फिर हम उस दिन बैठेंगे, तैयारी शुरू करेंगे। जो भी बच्चे यही सोच रहे हैं वो बच्चे पहले ही पीछे हो जाएंगे, ठीक है। आज से ही तैयारी करनी है, अभी से ही तैयारी करनी है और जॉब पकड़नी है ये। In the end, thank you and God bless you all.